नमस्कार दोस्तों, किरण स्टॉक ट्रेडिंग में आपका स्वागत है। आज मैं Exide Industries कंपनी लेकर आई हूँ। स्ट्रॉन्ग कंपनी, इस कंपनी के अंदर बहुत मजबूती है, अच्छी कंपनी है। जो आज के डेट में आप देख सकते हैं चार सौ चौवालीस के रेट में बंद हुआ है। और उससे पहले मैं कहना चाहूँगी दोस्तों कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ में बेल आइकन घंटी भी दबा लीजिएगा ताकि आपको जो भी स्टॉक मार्केट के बारे में मैं स्टॉक के बारे में वीडियो बनाऊँ तो सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए, क्योंकि यहाँ मैं बताती हूँ सपोर्ट और रजिस्टेंस एंड मतलब बाय एंड सेल, किस तरह से बाय कहाँ करना है, कहाँ सेल करना है, वो सब मैं बताती हूँ ताकि आपको इजी तरीके से शेयर में खरीदारी कर सके, आपको कोई दिक्कत ना हो और अच्छे रेट में खरीदारी कर सके। बट दोस्तों उसके लिए एक बात और कहूँगी कि वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको कंपनी के बारे में नॉलेज हो, कंपनी के बारे में जाने कि कंपनी काम क्या करती है, फंडामेंटल कितनी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तभी तो आपको लगेगा कि इस कंपनी में हमें एंट्री करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सपोर्ट रेजिस्टेंस मैं तो लास्ट में बताती हूँ, क्योंकि पहले आप कंपनी के बारे में जानेंगे नहीं, शेयर के बारे में जानेंगे नहीं तो एंट्री करना ठीक बात नहीं है। यहाँ मैं अच्छी अच्छी शेयर लेकर के आती हूँ, जो शेयर अच्छा रहता है मैं अच्छा बोलती हूँ, जिस शेयर को खरीदारी अच्छा रहता है उसी को मैं खरीदारी करने का सपोर्ट और रजिस्टेंस बताती हूँ, और जिस शेयर में कुछ दम नहीं होता है ना, वो शेयर के बारे में मैं खरीदारी करने का सलाह बिल्कुल नहीं देती हूँ, क्योंकि यहाँ मेरा ग्यारह साल का एक्सपीरियंस है और ग्यारह साल के एक्सपीरियंस से ही मैं अपना भी प्रॉफिट करती हूँ और उसी एक्सपीरियंस के आधार पर मैं वीडियो भी बनाती हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि कहाँ खरीदारी करनी है और कहाँ सेल करना है। कंपनी की मार्केट कैप देख लीजिए क्या है, सैंतीस हज़ार सात सौ छियासठ करोड़ की मार्केट कैप है, तो मार्केट कैप अच्छी है। कंपनी में हाई क्या लगा है, हाई लगा कर आई है कंपनी चार सौ बेरासी का और एक सौ छियासी रुपया का लो लगा कर आई है। और कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है, अच्छी स्ट्रॉन्ग कंपनी है। यहाँ आप देख सकते हैं कंपनी जिसके पास शेयर है, शेयर अपने portfolio में long term के लिए होल्ड करके रखते हैं, वो उनको डिविडेंट भी मिलता है। क्या है, जीरो पॉइंट पैंतालीस परसेंट का डिविडेंट भी मिलती है। फेस वैल्यू आप देख सकते हैं एक रुपया है। और कंपनी के बारे में मैं बता दूं कि मोदी जी ने कहा है कि एक करोड़ सोलर पैनल लगाने का ऑर्डर दिया गया है। आप समझ सकते हैं, गर्मी का सीजन है, कंपनी तो हाई लगाएगा ही, अच्छी कंपनी है। अभी थोड़ा माहौल गर्मा गर्मी चल रहा है इसलिए थोड़ा सा नीचे आया है, तो मैं सपोर्ट बताऊंगी, वहाँ वहाँ खरीदारी कीजिए और इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट कमाइए। गर्मी इतनी पड़ रही है, आप लोग जान ही रहे हैं कि बैटरी का रिक्वायरमेंट कितना है। बैटरी के बिना रिक्शा भी नहीं चलता, रोड पर अब रिक्शा भी चल रहा है। बैटरी का रिक्वायरमेंट आगे आने वाला दिन में रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ेगी, इसकी मांग बहुत बढ़ेगी, आप जान ही रहे हैं। तो ये आपको पता है, ये 560-70 का लेवल दिखाएगा आपको, ठीक है। तो इस कंपनी में खरीदारी करने का मौका है, अच्छे से खरीदारी कीजिए। आने वाला समय में आप देख लीजिएगा, बिजली कम रहेगा, आपका बैटरी से ही काम चलेगा। सोलर पैनल भी लगाइएगा तो बैटरी का ही ज़रूरत होगा। तो आप समझ लीजिए कि आने वाला टाइम में 10 साल के बाद ये रेट मेरे अकॉर्डिंग के अनुसार 800-900 रुपया भी जा सकता है, क्योंकि कोई भी एसी कोई भी पंखा के बिना रहेगा नहीं, गर्मी क्योंकि बढ़ती ही जा रही है। यहाँ पर देख लीजिए कंपनी की सेल्स रिवेन्यू क्या है क्वार्टरली का, आप देख सकते हैं। लास्ट क्वार्टरली सितंबर 2023 चार हज़ार तीन सौ बहत्तर करोड़ और सप्त दिसंबर दिसंबर 2023 में तीन हज़ार नौ सौ अस्सी करोड़। थोड़ी सी रेवेन्यू में कमी आई है, थोड़ा सा कमी आई है जो हर क्वार्टरली रिजल्ट में हर कंपनी में होती है। ऐसा नहीं है कि रेवेन्यू में रिजल्ट में कमी आ गई है, रेवेन्यू में कमी आ गई है तो कंपनी ख़राब है। आप समझ सकते हैं कि आने वाला टाइम में गर्मी कितनी बढ़ेगी और बैटरी का कितना मांग होगा, रिक्वायरमेंट कितना होगा। यहाँ देख लीजिए नेट प्रॉफिट और ईपीएस क्वार्टरली का क्या आया है। तो पिछले क्वार्टरली में आप देख सकते हैं 270 करोड़ की और सितंबर 2023 में 270 करोड़ की और इस बार दिसंबर 2023 में 203 करोड़ की। तो ईपीएस और सॉरी नेट प्रॉफिट में थोड़ा नेट प्रॉफिट में भी कमी आई है और ईपीएस में भी कमी आई है। पिछले सितंबर में तीन पॉइंट सत्रह परसेंट की, इस बार दो पॉइंट छत्तीस परसेंट की, तो थोड़ी सी कमी आई है, तो गिरावट भी हुआ है कंपनी में। पर गर्मी का सीजन है, कंपनी का रेट तो आगे जाएगा ही जाएगा मेरे अकॉर्डिंग के अनुसार। अकॉर्डिंग टू मी 550 का हाई ज़रूर लगाएगा। आज नहीं तो एक साल लगेगा या छः महीना सात महीना, मतलब एक साल के अंदर ही ये 550 का लेवल आपको ज़रूर दिखाएगा। क्वार्टरली का रिजल्ट थोड़ा रिवेन्यू में ख़राब है, अनुमान के मुताबिक उतना अच्छा नहीं आया है, लेकिन आप अगर सालाना का देखते हैं, ईयरली का सेल्स, ये सेल्स ईयरली का, तो देखिए क्या है, 2023 में 15,000 करोड़ का और इस बार 2024 में 16,274 करोड़ का। तो रिवेन्यू में ग्रोथ है ईयरली का, सालाना का। तो इससे पता चलता है कि मेरे अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू मी 550 का हाई ज़रूर लगाएगा। कंपनी में कोई खराबी नहीं है, खरीदारी करके portfolio में आप सजा लीजिए। यहाँ देखिए promoters, F I I, D I I, public की शेयर होल्डिंग क्या है क्वार्टरली का। देख सकते हैं प्रमोटर्स का होल्डिंग पैंतालीस पॉइंट निन्यानवे परसेंट, एफ आई आई का होल्डिंग तेरह पॉइंट पिछले क्वार्टरली से बढ़कर है। आप देख सकते हैं पिछले क्वार्टरली का क्वार्टरली का बारह पॉइंट चौरानवे परसेंट इस बार का है तेरह पॉइंट संतावन परसेंट। और यहाँ डी आई आई का भी शेयर होल्डिंग है, पब्लिक का भी शेयर होल्डिंग है, आप देख सकते हैं। यहाँ मैं आपको अब सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों ही बताने वाली हूँ ताकि आप इजी तरीके से शेयर में खरीदारी कर सके। इसके लिए आपको कॉपी कलम निकालकर सपोर्ट लिखना होगा ताकि टुकड़ों टुकड़ों में आप खरीदारी कर सके शेयर को हर गिरावट में। एक रेट पर खरीदारी नहीं करना है। एक्साइड कंपनी करंट रेट अभी 444 का रेट में बंद है, करंट रेट चल रहा है 444। तो सपोर्ट एक सपोर्ट था 460 का, 460 का एक सपोर्ट था, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, ठीक है। जो 460 का सपोर्ट को तोड़कर 444 का रेट में अभी कंपनी में बंद हुआ है, कंपनी बंद हुआ है शेयर। तो दूसरा आपका सपोर्ट होगा, दूसरा सपोर्ट 435 का, 435 मतलब बताने का मतलब है कि शेयर मंडे को कहाँ खुलेगा किसी को भी पता नहीं होता है, पर मैं सपोर्ट बता रही हूँ कि अगर 460 में भी अगर आपका खुलता है तो थोड़ा सा शेयर वहाँ खरीदारी कर लीजिए। अगर साठ, 460 का सपोर्ट को तोड़ करके 435 पर आता है तो थोड़ा सा शेयर वहाँ खरीदारी कीजिए।
तीसरा सपोर्ट होगा आपका चार सौ ये चार सौ बीस का, ठीक है, चार सौ बीस का, तीन सौ पचासी का, तीन सौ पचास का, ठीक है, तीन सौ पचास का, तीन सौ पचास का बहुत स्ट्रोंग सपोर्ट है, सबसे स्ट्रोंग सपोर्ट। वहाँ तक अगर आप खरीदारी कर लेते हैं तो समझिए कि शेयर बाज़ार को आप जीत लिए, ठीक है। अगर 350 किसी समाचार, अभी जिस तरह का माहौल चल रहा है, 350 को रजिस्टर सपोर्ट को तोड़ देता है तो अगला सपोर्ट आपका 300 का होगा, 300। तो 300 तक का कुछ पैसा बचा कर रखिए ताकि आप को शेयर खरीदारी करने में सुविधा हो, कुछ पैसा बचा कर चले। 300 मतलब मेरे कहने का मतलब है पचहत्तर परसेंट आप पैसा 350 तक लगाएं, 25% पैसा तीन सौ, तीन सौ रुपया तक का बचा कर रखें। जब वहाँ आप खरीदारी कर लेते हैं, इत्मीनान से बैठ जाइए। और जो long term का जो होल्ड कर सकते हैं, तो कंपनी ने हाई लगाई है चार सौ बेरासी का, तो वो चार सौ बेरासी का लेवल देखेंगे। जो शॉर्ट टर्म का निवेशक हैं उनके लिए रजिस्टेंस है, जैसे कि मैं काम करती हूँ जिस तरह से, उस तरह का मैं सपोर्ट बताऊंगी क्या क्या सपोर्ट है आपका, सॉरी रजिस्टेंस है कि चार तीन सौ पचास तक अगर आप खरीदारी कर लेते हैं तो आपका सपोर्ट होगा चार सौ, एक चार सौ, ठीक है। चार सौ के ऊपर मार्केट एक सौ दो दिन तक अगर, सॉरी चार सौ पचास का एक बहुत अच्छी सपोर्ट है चार सौ पचास का, ठीक है। एक से दो दिन तक अगर टिकता है तो शेयर में बुलिश आ जाएगा, मतलब पॉजिटिव ट्रेंड में। तो ये आपको चार सौ सत्तर, चार सौ पंचानवे, ठीक है, long term का होल्ड करते हैं तो ये पाँच सौ का भी लेवल आपको दिखाएगा। साल दो साल अगर आप शेयर होल्डिंग में डिविडेंड तो देता ही है, डिविडेंड आराम से लीजिए, ठीक है। शेयर को कुछ दिन तक होल्डिंग करके अपना आ, मतलब मेरे कहने का मतलब है कि प्रॉफिट, जो प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट पूंजी आप रहने दीजिए इसमें। अगर मेरे अकॉर्डिंग अगर आप चलते हैं share market में तो मैं ऐसा ही करती हूँ कि जो मेरी प्रॉफिट होती है मुझे पता रहता है कि ये शेयर में बहुत आ, मतलब मजबूती है, तो मैं अपना पूंजी निकाल लेती हूँ और जो प्रॉफिट होती है वो प्रॉफिट मैं इसमें रहने देती हूँ साल दो साल तीन साल के लिए। मुझे पता है कि ये शेयर पाँच सौ पचास का लेवल ज़रूर दिखाएगा, साल दो साल तीन साल जब भी दिखाए ये ज़रूर दिखाएगा, क्योंकि ये बैटरी का कंपनी है, रिक्वायरमेंट ज़्यादा है। और मोदी जी ने भी कहा है कि एक करोड़ सोलर पैनल लगवाने का ऑर्डर दिया गया है। तो ये कंपनी तो 550, 60, यहाँ तक कि 800, 900 का भी लेवल दिखा सकता है, कोई ठीक नहीं है। अच्छी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो मैं ऐसा ही काम करती हूँ। वैसे ऊपर नीचे का मूवमेंट चाहिए तो आप अपना पूंजी से वही 470, 495, 500 तक में भी आप सेल कर सकते हैं। ठीक है, सपोर्ट हमने बता दिया है कि कहाँ कहाँ आपको खरीदारी करनी है, उस तरह से आप खरीदारी कीजिए। आपका फाइनेंसर एडवाइज़र होंगे, उनसे भी सलाह मशवरा कर सकते हैं इस कंपनी के बारे में और शेयर में खरीदारी कर सकते हैं। और अगर नहीं है तो मेरी वीडियो देख करके भी आप खरीदारी कर सकते हैं। मेरी वीडियो को वॉच भी कर सकते हैं कि मेरी जो बताया हुआ सपोर्ट है वो सही जाता है कि नहीं जाता है, और वॉच करके ही आप शेयर में ख़रीदारी करें और वीडियो को पूरा देखें। धन्यवाद। जय हिंद।